Hey hi friends, so आज हम AU Small Finance Bank के बारे में बात करने वाले हैं। तो कुछ मतलब ये फिर से एक बार आईपैड पे एक्सप्लेन करके ये वीडियो में शूट करने वाला हूँ। आशा करूँगा कि आपको अच्छा लगेगा। आ, काफी दिनों बाद फिर से एनालिसिस के वीडियोस हमने शुरू कर दिए हैं, तो I hope that कि आपको ये सीरीज फिर से अच्छी लगेगी। आ, तो स्टॉक जो है वो अच्छा खासा गिर चुका है। आ, जो डार्लिंग स्टॉक था मार्केट का, आ, वो मतलब काफी ज्यादा 800 से 800 के लेवल से 500 के लेवल पे अगर ये नीचे आ चुका है, तो इतना ज्यादा जो करेक्शन हुआ है उस करेक्शन को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे और क्या अभी अट्रैक्टिवनेस लग रहा है या और भी आने वाले समय में पेन दिख सकता है इन बैंक्स में, स्पेसिफिकली स्मॉल फाइनेंस बैंक्स में, इसके बारे में भी आज हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं दोस्तों। सो आप लोगों के साथ आ, पहले तो एक स्क्रीन शेयर करूँगा आ, और उसमें आ, मतलब थोड़ा डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा, आ, उसके साथ साथ लिख के, मतलब यहाँ स्क्रीन में आ, ज्यादा चीजें नहीं रहेंगी। So it is yes just a second, मतलब एक्सप्लेन ही लिख के एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। <clears throat> सो, पहला डिस्कशन अभी यहाँ पे करते हैं, वो ये है कि आ, जो ओवरऑल अभी रिसेंटली हमने देखा था कि आ, जो एक फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक के साथ एक्वायर कर लिया, मतलब एयू स्मॉल फाइनेंस ने उसको या मर्ज हो गया वो बैंक, तो उसके बाद जो बैलेंस शीट की साइज है अभी जो मर्ज्ड बैंक है, तो मर्ज्ड एंटिटी है, so that size balance sheet size is 1.17 lakh crore rupees, 1.17 lakh crore rupees, ठीक है। अब यहाँ पे जो बैंक ने टारगेट लिया हुआ है एफ वाई ट्वेंटी सेवन में एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है वो अपना जो बैलेंस शीट है वो 2 लाख करोड़ रुपीस करना चाहता है। कितना? 2 लाख करोड़ रुपीस। सो 1.17 से ये नंबर बढ़ के 2 लाख करोड़ रुपीस तक वो बढ़ाना चाहते हैं। इसके लिए कितना ग्रोथ चाहिए होगा बैंक को बैलेंस शीट को ग्रो करने के लिए सीएजीआर टर्म्स में, मतलब अभी एफ वाई ट्वेंटी फोर चल रहा है जहाँ पे balance sheet is 1.17 lakh crore rupees, F Y twenty seven में 2 लाख करोड़ रुपीस तक उसको लेके जाना है। सो 20% का CAGR compound annual growth rate यहाँ पे बैंक को लगेगी, मतलब बैलेंस शीट को ग्रो करने के लिए 20% से उनको ग्रो करना पड़ेगा। अब ये असंभव है क्या बैंक के लिए? लगता तो नहीं है। मतलब हिस्ट्री अगर हम देखेंगे, पास्ट परफॉर्मेंस अगर देखते हैं हम बैंक का, तो लास्ट 5 साल में ये बैंक जो है वो 37% सीएजीआर से ग्रो हुई है। कितना? 37% सीएजीआर। बट एक चीज समझनी होगी, at that point of time हर 2 साल में अगर बैंक डबल हो रहा है बैलेंस शीट में, तो इसका सबसे बड़ा रीजन था लो बेस।
तो बेस बहुत छोटा था, उसके चक्कर में ये एग्रेशन हम समझ सकते हैं। तो हायर बेस पे 20% ग्रो करना इम्पॉसिबल है क्या? बिल्कुल नहीं। मतलब looking at the overall banking growth या क्रेडिट ग्रोथ की अगर हम बात करते हैं तो 20% से ग्रो करना should not be very difficult for the bank. So अब ये मतलब इतने एम्बिशियस नंबर्स गोल्स उन्होंने रखे हुए अपने सामने, फिर भी यहाँ पे स्टॉक जो है वो नीचे क्यों गिर रहा है, तो उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश यहाँ पे हम करने वाले हैं दोस्तों। तो इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन है रिसेंट क्वार्टर्स में जो प्रोविजंस के नंबर्स आए हैं, आई थिंक प्रोविजंस के नंबर्स आर राइजिंग. प्रोविजंस क्यों करने पड़ते हैं? खराब लोन्स, एनपीएस जहाँ पे क्रिएट होते हैं तो इन एनपीएस के लिए प्रोविजंस करने पड़ते हैं, और ये प्रोविजंस के नंबर रिसेंट टू क्वार्टर्स में, quarter two F Y twenty four and quarter three F Y twenty four, ये जो दो क्वार्टर्स है रिसेंट क्वार्टर्स, यहाँ पे प्रोविजंस के नंबर्स काफी ज्यादा बढ़ चुके हैं। सो Q two F Y twenty four में 114 करोड़ रुपीस के प्रोविजंस बैंक को करने पड़े and Q three F Y twenty four में 159 करोड़ रुपीस के प्रोविजंस यहाँ पे बैंक को करने पड़े। And that is the reason sequential अगर हम देखते हैं, सिक्वेंशियली नेट प्रॉफिट जो है बैंक का, that has gone down by 5% in last quarter. So 375 crore rupees का वो प्रॉफिट का नंबर आया, जो अराउंड 390 करोड़ था उसके पहले के क्वार्टर में, बट यहाँ प्रोविजंस बढ़ने के चक्कर में प्रॉफिट का नंबर जो है वो 5% से यहाँ पे गिरा है। And that is the thing. मतलब अगर quarter one F Y twenty four की मैं बात करता हूं, कितना quarter one F Y twenty four, इस क्वार्टर में जो प्रोविजंस थे बैंक के, those provisions were 33 crore rupees. So 33 crore rupees से 114 करोड़ रुपीस एक क्वार्टर में प्रोविजंस बढ़ गए, एंड 114 करोड़ रुपीस से 159 करोड़ रुपीस और नेक्स्ट क्वार्टर में यहाँ पे प्रोविजंस बढ़ गए। And this is the reason markets are not liking it. So market को ये अच्छा नहीं लग रहा है कि ये प्रोविजंस इनके बढ़ रहे हैं। प्रोविजंस बढ़ने के पीछे का रीजन क्या है, what is the main reason behind that? वो है क्रेडिट कार्ड के डिफॉल्ट्स। क्रेडिट कार्ड मतलब ये सबसे रिस्कीएस्ट एसेट होता है किसी भी बैंक के लिए। भले ही ये रिवॉर्ड बहुत ज्यादा मिलते हैं वहाँ से, बट डिफॉल्ट अगर होते हैं तो ये अनसिक्योर्ड लेंडिंग में सबसे हाईएस्ट लेवल की अनसिक्योर्ड लेंडिंग होती है, यहाँ पे डिफॉल्ट्स हो रहे हैं।
तो ये जो डिफॉल्ट्स हो रहे हैं, तो ये डिफॉल्ट्स के चक्कर में वहां पे प्रोविजंस करने पड़ रहे हैं बैंक को। And this is the thing markets are not liking it. एक तो आपने एम्बिशियस ग्रोथ प्लान्स रखे हुए अपने सामने, आ, क्योंकि आपको दो लाख करोड़ की बैलेंस शीट भी करनी है, मतलब इन अ वे भले ही नाम स्मॉल फाइनेंस बैंक है बट बड़े बैंक्स के हिसाब से ही कंपटीशन यहां पे चल रहा है। उसमें रिस्की एसेट्स को आपको कम करना होगा। Risk management is going to play a very important role. एक चीज याद रखनी होगी यहां पे कि एचडीएफसी बैंक जैसी बैंक हो या फिर कोटक बैंक जैसी बैंक हो या फिर आईसीआईसीआई बैंक हो या फिर एसबीआई हो, ये बैंक्स के जो वैल्यूएशंस है compare to AU Small Finance Bank ये काफी ज्यादा रीजनेबल है। तो वहां पे अगर आपको प्रीमियम एंजॉय करना है compare to other big banks, well managed banks in the risk management, from the risk management point of view, तो वहां पे आपको प्रीमियम चाहिए तो आपका भी रिस्क मैनेजमेंट उतना ही बढ़िया होना चाहिए। सो, यहां पे कोई अलार्मिंग लेवल की चीजें चल रही है क्या? नहीं, अलार्मिंग लेवल की चीजें नहीं चल रही है। But when the your bank is trading at seven eight price to book ratio, at that point of time ऐसे प्रोविजंस, बढ़ते हुए प्रोविजंस नहीं चलेंगे। And that's why the the price to book ratio has gone down below four now for this particular bank, AU Small Finance Bank. तो हिस्टोरिकल लेवल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करते हैं, so definitely valuations are looking attractive, but the recent events, provision events are suggesting it will be difficult for the bank to have higher premiums on the stock prices. ये भी समझना होगा। अब बैंक ने और भी कुछ गाइडेंसेस रखे हुए हैं एफ वाई ट्वेंटी सेवन के लिए। और क्या गाइडेंस है? रिटर्न ऑन एसेट का एक गाइडेंस बैंक ने रखा हुआ है by F Y twenty seven, and that is one point eight percent का ये गाइडेंस बैंक ने दिया है। लास्ट नाइन मंथ्स का, nine months, nine months of F Y twenty four अगर हम देखते हैं तो जो रिटर्न ऑन एसेट है बैंक का वो है वन पॉइंट टू टू परसेंट। तो इस वन पॉइंट टू टू परसेंट को विथ राइजिंग एसेट्स, यानी कि राइजिंग बैलेंस शीट ऑल्सो, क्योंकि लोन्स बढ़ेंगे ना, what are the assets for a bank? Loans are the assets for the bank. तो वहां पे अगर आपको आ, आ, मतलब वन पॉइंट एट परसेंट का आरओए अगर करना है बैंक को, इन दैट पर्टिकुलर केस जो प्रॉफिट का नंबर होगा, बैंक का नेट प्रॉफिट का नंबर जो होगा वो थर्टी थ्री हंड्रेड करोड़ रुपीस क्रॉस करना चाहिए इन एफ वाई ट्वेंटी सेवन। अगर मैं ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ की बात करता हूं, ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का जो प्रॉफिट है बैंक का, that is around fifteen hundred crore rupees. Last twelve months में जो प्रॉफिट बैंक ने जनरेट किया है, तो यहां पे ये मोर देन डबल करना है इनको इन थ्री इयर्स।
सो थ्री इयर्स में मोर देन डबल अगर आपको करना है, मतलब ये 1500 का 3000 होता है तो उससे भी ज्यादा करना है, तो यहाँ पे मोर देन डबल करना है, यानी 25 टू 26% से प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे ग्रो करनी होगी। और उसके लिए सबसे बड़ा चैलेंज हो सकता है राइजिंग प्रोविजंस। सो ये प्रोविजंस अगर राइज होते रहे तो then it will be difficult for the bank to have that kind of profitability in FY twenty seven. तो ये कुछ चैलेंजेस बैंक के सामने यहाँ पे नजर आ रहे हैं and markets are not finding reasons to give a premium valuation to the bank and that's why historical level से अच्छा खासा यहाँ पे स्टॉक करेक्ट हो चुका है। अब देखते हैं, आई थिंक, uh, बड़े banks are available at quite reasonable valuations compared to these banks and that's why pressure in these banks are little bit on a higher side. ये हमने यहाँ पे समझना होगा दोस्तों। सो, कैसा लगा ये वीडियो, ये कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा दोस्तों। और अगर आप लोगों को लगता है कि हम अच्छा काम करते हैं तो InvestYadnya डॉट इन को विजिट कीजिए एंड हमारे research products, model portfolio, Stock-O-Meter Plus या फंडोमीटर को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। We can help you in wealth management, portfolio management और इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी ऑल्सो। तो वो अगर सेशन आपको बुक करना है तो contact details are available on our website InvestYadnya dot in. आशा करूंगा आप जरूर InvestYadnya डॉट इन को विजिट करके हमारे रिसर्च प्रोडक्ट के साथ साथ हमारे एडवाइजरी services को भी सब्सक्राइब करोगे। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए दोस्तों। जय हिंद।